फ्रेंस रोयल इंफिल्ड के बारे में कौन नहीं जानता रोयल इंफिल्ड जिसे बुल्ट के नाम से जाना जाता है इंडिया की पॉपलर कमपनी है और लोगों को इस कमपनी की बाइक्स काफी जादा पसंद आती है तो फ्रेंट्स इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रोयल इन्फिल्ड की टू अपकमिंग बाइक्स के बारे में जो जल्दी इंडिया में लॉंच एने वाली है तो एक रिक्वेस्ट ये वीडियो अप लास तक देखे हो का लुक काफी ही प्रीमियम होगा नए मोडल में अलोई वील्ड और विंडो रिफ्लेक्टर समेथ कई नए स्टाइलिंग एलिमेंट्स देखने को मिलेंगे बाइक रिवाइस्ट, फ्यूल टैंक, नए डिजैन की टेल लेम, नए ग्रेब रेल्स और एक्जोस्ट के साथ आएगी इसमें डिजिटल डिस्प्ले और एनो लॉक स्पीडोमेटर के साथ सेमी डिजिटल इंस्टूमेट कंसॉल भी देखने को मिलेगा इसके अलावा नए बाइक में कई और बदलाव भी आपको देखने को मिलेगे इस बाइक के इंजिन की बात करें तो नए क्लासिक 350 में SOHC और फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम के साथ 350 CC का नए इंजिन देखने को मिलेगा इस बाइक की टॉप स्पीड और माइलेज के बारे में अगर हम बात करें तो इस बाइक की टॉप स्पीड 130 किलोमेटर पर होवर है और वहीं ये बाइक 35 से लेकर 37 किलोमेटर पर लिटर का माइलेज प्रोवाइड करती है वहीं इस बाइक के प्राइज के बारे में अगर हम बात करें तो इस बाइक का प्राइज 1.60 लाग रुपे के करीब रेने की उमीद है Royal Infilt Mateo 350 Royal Infilt Mateo 350 Motorcycle J Platform पर अधारित होगी बाइक के फ्रेंट में टेले स्कॉपिक, फर्क, सस्पेंशन और रियर में ट्विन शॉक एबजॉप्स देखने को मिलेंगे Royal Infilt की इस बाइक में सर्कुलर हैंड लैंप दिया गया है जिसके किनारे पर LED डे टाइम रैनिंग लाइट रिंग है Company की Thunderbird X की तरह मेटियर को भी Bright Color Option में पेस किया जा सकता है जिसमें Yellow और Red शामिल है इस बाइक के इंजिन की बात करें तो इसमें आपको 346 तो 499 CC की Capacity वाला नया इंजिन देखने को मिल सकता है इस बाइक की Top Speed और Miles के बारे में अगर हम बात करें तो इस बाइक की Top Speed 150 किलोमेटर पर होवर होगी इस बाइक के Price के बारे में अगर हम बात करें तो इस बाइक का Expected Price 1.75 लाइक रुपे है दोस्तो इन बाइक की लाइक की बात करें तो अब तक मिली जानकारी के अनुसार आगामी 2-3 मेने में ये बाइक लाइक हो सकती है दोस्तो आपको इन दोनों में से Best Bike कौन सी लगी आप हमें कमेंट बाक्स में जरूर बताए साथ ही आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक को शेयर जरूर कर दीजे टैंक्स